21 जून को ही अंतर राष्टिय योग दिवस भी हैं 21 जून सुमवार से देश के हर राज में 18 वर्षे उपर की उम्र के सभी नागरिकों के लिए भारत सरकार राज्यों को मुप्त वैक्सिन मुहया कराएगी बारत से अजे प्राज स्वारिकों के लिए स्वारिकों को भारत से भी हैं अम्गाचार्थवं संवधद्धध्वं संगचार्थवं संवधद्धवं संभो मनांसी जानतां संभो मनांसी जानतां देवा भागं यता पूर्वे संजाना ना उपासते संजाना ना उपासते संजाना ना उपासते ताड आसन ताड यानि ताड का पेड़ इस आसन को करते समय आपके शरीर की स्थिति ताड के पेड की तरह उची और मजबूत हो जाती है इस आसन को करने के लिए सबसे पहले अपने पेरों को परस पर दो इंच की दूरी पर रखकर सीधे खड़े हो जाए अब अपने हाथों को कंधों तक उठाए हथीलियों को सामने रखकर अपनी उंगलियों को आपस में पकड़े और फिर धीरे से कलाईयों को बाहर की तरफ मोड़े अब धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए अपनी भुजाओं को कंधों की सीध में उठाते हुए सर के उपर ले जाए इस सवस्था में अपने शरीर को स्थिर करने के बाद अब धीरे धीरे अपनी एडियों को जमीन से उपर उठाए और पंजों के बल खड़े हो जाए अब बिना अपना संतुलन खोए बिना पैरों को हिलाए इस थिती में 10 से 15 सेकंड तक रहे सामानी रूप से सांस ले और छोड़े कुछ देर आराम से रहे शुरुवात में संतुलन बनाना थोड़ा कठिन हो सकता है इसके लिए आप अपने सामने एक बिंदू पर अपनी आखें केंद्रित करे इस आसन के नियमित अभ्यास से संतुलन बनाना सरल हो जाएगा ये आसन वीड से जुड़ी दंत्रिकाओं के संगुलन को ठीक करता है शरीर की मुद्राओं यानी पॉस्चर को बहतर बनाता है इससे जांग, घुटने और एडिया मजबूत होते हैं यदि आप, रिदय रो, सरचक्राना या पैरों में सूजी हुई नसों जिसे वैरिकोज वेन कहते हैं से पीडि थों तो ये आसन ना करें दस से पंद्रा सेकंड तक इस मुद्रा में रहने के बाद धीरे से अपनी सास छोड़ते हुए, अपनी एडि को वापस जमीन पर रखें धीरे से उंगलियों को खोले और अपने हाथों को नीचे लाकर वापस सीधे खड़े हो जाए इस आसन का नियमित अभ्यास, शारिरिक और मानसिक संतुलन विक्सित करते हैं विक्षासन, विक्षकार्थ है पेड, इस आसन में आपके शरीर की स्थिती एक विक्ष के समान स्थिर, तनी हुई और मजबूत हो जाती है सबसे पहले अपने पेरों को परस पर दो इंच की दूरी पर रख कर सीधे खड़े हो जाए अपनी आखों के सामने किसी एक बिंदू पर अपना पूरा ध्यान के अंदरित करते हुए एक गहरी लंबी सांस छोड़ते हुए, सावधानी से अपने दाएं पेर को मोडते हुए, धीरे से उपर उठाएं और उसके पंजे को अपने बाएं पेर की अंदरूनी जांग पर रख दें। तक खड़े रहें। ये आसन मस्तिष्क में संतुलन, स्थिर्ता और सजक्ता को बढ़ाता है। व्रिक्षासन आपकी नियूरो मस्कूलिय को ओर्डिनेशन को बेहतर बनाता है। इस आसन से पैरों की मानस्पेशियां मजबूत होती है। यदि आप गठिया, चक्कर या मु तोड़ते हुए धीरे से अपने हाथों को नीचे ले आएं। अब अपने दाएं पैर को आहिस्ते से नीचे रखकर सीधे खड़े हो जाए। एक गहरी लंबी सांस लें और छोड़ें। और अब पूरे क्रम को अपने बाएं पैर से दोहराए। व्रिक्षासन आपके शरीर के साथ साथ आपके दिमाग को भी तंदुरुस्त बनाता है। इस आसन से आपके मस्तिश्क के सजट्टा बढ़ती है और आप अपने काम को एक आगरता से करने में सक्षम बनते हैं। पाद हस्तासन संग्स्कृत में पाद का अर्थ होता है पै और हस्त का अर्थ होता है हाथ। इसलिए पाद हस्तासन का मतलब वो योग आसन जिसमें आप अपने हाथों को अपने पैरों तक ले जाते हैं। इस आसन को उतना आसन के नाम से भी जाना जाता है। इस आसन के लिए सबसे पहले अपने पैरों के बीच दो इंच की दूरी बनाते हुए सीधे खड़े हो जाए। अब एक लंबी गहरी सांस अंदर लेते हुए, अपने दोनों हाथों को सामने की और सीधा रखते हुए अपने सर के उपर ले जाए। अपने शरीर को जितना हो सके अपनी कमर से उपर की ओर खीजे। इस अवस्था में धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए अपने शरीर को आगे की ओर तब तक जुकाएं जब तक की आपकी दोनों हथेलिया जमीन को छू सके। ध्यान रहे कि नीचे जुकते समय आपकी भुजाएं और सर एक ही साथ नीचे जुके। ध्यान रखे यदि आपको कमर में अकड़न की समस्या हो तो कमर को उतना ही जुकाएं जितना आप बिना किसी तनाव या तकलीव के जुका सकते हुए। अब इस स्थिती में सामा ने रूप से सांस लेते और छोड़ते हुए दस से तीस सेकेंड तक रहे। पादहस्तासन से आपके रीड की हड़ी लचीली बनती है। ये आसन महिलाओं के मासिक धर्म के समय होने वाली तकलीफों से राहत दिलाता है। किन्तु यदि आपको हृदय रोग, पीठ और रीड संबंधी समस्या, चक्कर या पेट की सूजन की तकलीफ हो तो ये आसन ना करने हो। हर्मिया, अदूर दर्शिता यानि हाई मायोपिया और अलसर के रोगी और गर्भुवती महलाओं को भी ये आसन नहीं करना चाहिए। दस से तीस सेकेंड इस थिती में जुके रहने के बाद अब एक गहरी सांस अंदर लेते हुए धीरे से उपर आकर सीथे कड़े हो जाए। सुनिश्चित करें कि उपर आते समय आपकी बुजाएं और सर साथ में उपर आए। ऐसा करते समय आपके दोनों हाथ सर के उपर तने हुए होने चाहिए। अब धीरे से सांस छोड़के हुए अपने दोनों हाथ नीचे लाएं और विश्राम करें। इस आसन को नियमित रूप से करने से आपके पाचन क्रिया में भी सुधार होता है और कब्सका निवारन होता है। अर्ध चक्रासन इस आसन को करते समय आपके शरीर की स्थिती आधे चक्र जैसी यानि पहिये के समान बोलाकार में आ जाती है। इस आसन को करने के लिए सबसे पहले सीधे खड़े हो जाएं और अपने दोनों हाथों से अपनी कमर को सहारा दे ध्यान रखें कि आपकी सभी उंगलियां जुड़ी हुई हों ताकि आपकी कमर को अच्छे से उसकी पकड मिल सके अब एक गहरी सांस लेते हुए धीरे धीरे अपने सर को पीछे की ओड जुकाएं सर को इतना जुकाएं कि आपको आपकी गर्दन की मान स्पेशियों पर खिचाओ मैसूस हो सामान्य रूप से सांस लें और छोड़ें इस थिती में 10 से 30 सेकंड तक विश्राम करें अर्ध चक्रासन आपकी भीड को लचीला बनाता है, मेरू तंत्रिकाओं यानि स्पाइनल नर्व्स को मजबूती प्रदान करता है ये आसन सांस लेने की ख्षमता को बहतर बनाता है और सर्वाइकल स्पॉंडिलाइडिस यानि गर्दन के दर्द में भी आराम देता है पर याद रहे, इस आसन को करते समय उच्च रक्त चाप यानि हाइपर टेंशन या हाइवीपी के रोगियों को सावधानी से जुकना चाहिए यदि आपको चक्कर आते हों तो क्रिपया या आसन ना करे दस से तीस सेकंड तक इस थिती में रहने के बाद अब एक गहरी सांस भीतर लिए और धीरे धीरे अपनी कमर को सहारा देते हुए अपनी रीड की हड़ी को वापस सीधा करें उसके बाद सर को सामान्य स्थिति में वापस लाते हुए, धीरे धीरे सांस छोड़ें और विश्राम करें। इस आसन को नियमित रूप से करने पर अब पीट और गर्दन दर्द जैसी परिशानियों से हमेशा के लिए चुटकारा पा सकते हैं। त्रिकोन आसन इस आसन को ये नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि इसे करते समय हमारा शरीर यानी हाथ, पैर और रीड की हटी एक त्रिकोन का आकार ले लेते हैं। तो इस आसन को करने के लिए आप सीधे खड़े हो जाएं। अब अपने पैरों को परस पर आराम दायक दूरी पर रखकर खड़े हो जाएं। नब्बे डिगरी घुमाएं। अब एक लंबी गहरी सांस लें। और फिर धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए अपने शरीर को दाहिनी ओर कमर से चुकाएं। दाहिनी हाथ से अपनी दाहिनी एडी को छूने का प्रयास करें। और अपने बाएं हाथ को ऊपर आस्मान की ओर उठा लें। हो सकता है आप में से कुछ अपने हाथ को अपनी एडी तक ना पहुचा पा रहे हो। तो ऐसे में अपने हाथ को वही तक ले जाईए जहां तक आपका हाथ बिना किसी तनाव के पहुँच सके। इस धिती में कुछ देर आराम से रहें। सामान्य रूप से सांस लें और छोड़े पूरे शरीर में आराम को अनुभव करें। अब धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए वापस उपर की ओर आईए। और अपने ताहिने पैर को सीधे कर लीजिए। अब अपने बाएं पैर के पंजी को घुमाएं और दुबारा यही आसन अपनी बाईं तरफ से दोराएं। ये आसन जितना सरल है उतना ही उपयोगी भी है। ये आपके कमर की मानस्पेशियों को मजबूत बनाता है और आपको चप्टे तल्वो यानी फ्लैट फूट की समस्या से भी बचाता है। जंगाओं, कंधों, छाती तथा रीड की हड़ी को मजबूत और लचिला बनाता है। लेकिन अगर आपको गर्दन या पीठ पर चोट लगी हो, स्लिप डिस्क या सायटी का जैसे पिड़ाएं हैं, तो कृपया इस आसन को ना करें। जब आप लंबी गहरी सांसें लेते और छोड़ते हैं, तो ये आपके मानसिक तनाव और चिंता का भी निवारन करता है। भद्रासन अंग्रेजी में भद्रासन को दि उस्पीशिस पोस के नाम से भी जाना जाता है। ये आसन आपके तन एवं मन दोनों को द्रिरता प्रदान करता है। सबसे पहले अपने दोनों पैरों को सामने के तरब फैला कर सीधे बैठें और अपने हाथों को अपने कूलों के पास रखें। ध्यान रखें कि आपके शरीर का वजन हाथों पे ना पड़ें। इस मुद्रा को दंडासन कहा जाता है। कर उन्हें सहारा दे सकते हैं। भद्रासन एक वीराम आसन यानि लंबे समय तक बैठे रहने की मुद्रा है। इसलिए अब इस मुद्रा में आख बंद करके सामाने रुप से सांस लें और छोड़ें। भद्रासन शरीर को द्रड़ रगता है और मस्तिश को स्थिर करता है। ये घुटनों और कूले की हड़ी को मजबूत बनाता है और घुटने के दर्द को कम करता है। ये आसन पेट में किसी भी तरह के तनाव को दूर करता है। महिलाओं के मासिक धर्म के समय होने वाले पेट दर्द और अन्य तकलीफों से भी राहत दिलाता है। ये आसन स्थिती में स्थिर रहने के बाद अपनी आखें खोले। अब धीरे-धीरे सांस अंदर लेते हुए और अपने पैरों को सामने की और फैलाते हुए दंडासन की मुद्रा में कुछ शनों तक आराम करें। भद्रासन आपके शरीर के अंद्रूनी अंगों पर असर करके आप अंद्रा में इस आसन का भ्यास करते समय अपनी आखें बंद रखें। इस आसन को करने के लिए सबसे पहले आपको दंडासन की मुद्रा में आना होगा। जिसके लिए आप अपने दोनों पैरों को सामने की तरफ फैला कर सीधे बैठें और अपने हाथों को अपने कूलों के पास रखें, ध्यान रखें कि आपके शरीर का वजन हाथों पर ना पड़ें, अब अपने दाएं पेर को मोड़ें और अपने दाएं कूले के नीचे रखें, और फिर अपना बाया पेर भी मोड़ कर अपने बाएं कूले के नीचे रखें, सुनिश्चित करें कि आपकी जा कि आपकी ठोड़ी जमीन से समानांतर हो। अपना मेरुदंड सीधा रखें और शरीर को धीला छोड़ें। अब सामान्य रूप से सांस लें और छोड़ें। और कुछ देर तक आराम से रहें। वजरासन से आपकी जांगों और पिंडलियों की मांस्पेशियां मजबूत बनती हैं। ये आसन पाचन क्रिया में सुधार लाता है। वजरासन आपके पैरों की नसों को मजबूत बनाता है। ये आसन पीट के निचले हिस्से में हो रहे दर्द और सायाटिका में राहत दिल आता है। वजरासन रीड की हड़ी को द्रेड़ता प्रदान कर उसे सीधा रखने में मदद करता है। यदि आपके घुटनों में दर्धो या टकनों यानि एंकल्स में चोट लगी हो तो कृपया यह आसन ना करे। बवासीर के रोगियों को यह आसन नहीं करना चाहिए। कुछ समय तक वजरासन में रहने के बाद अपने शरीर को दाई और जुकाते हुए अपने बाएं पैर को सीधा करें। और फिर अपने शरीर को बाएं और जुकाते हुए अपने दाई पैर को भी सीधा कर पुनह दंडासन के मुद्रा में विश्राम करें। नियमित रुप से वजरासन करने से आपके शरीर को मजबूती प्रदान होती है और एकागरता भी बढ़ती है साथ ही आपके मन को शान्ती मिलती है और चिंता वतनाव से भी निवारन होता है उश्ट्रासन उश्ट्र एक संक्स्कृत शब्द है जिसका हिंदी में अर्थ होता है उउट इस आशन में आपके शरीर की स्थिती उट के पीट के उठे हुए हिस्से की तरह हो जा दिये इस आशन को करने के लिए सबसे पहले आप वजरासन में बैठ जाए हाथों को घुटनों पर रखते हुए शरीर को सर से पाउं तक सीधा रखें अब हम धीरे धीरे वजरासन से अर्ध उस्ट्रासन की ओर बढ़ेंगे इसके लिए सबसे पहले आप आहिस्ता से घुटनों के बल खड़े हो जाए अब अपने दोदों हाथों को कमर पर इस प्रकार रखें कि आपकी उंगलियां जमीन की ओर है ध्यान रखें कि आपकी कोहनी एवं कंधे समानांतर हो और आपकी जांगी जमीन से बराबर 90 डिगरी पर हो अब धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए अपनी वीड के निचले हिस्से की ओर से पीछे की ओर जुकी सर को इतना जुकाएं कि आपको आपकी गर्दन की मानसपेशियों पर खिचाओ मैसूस हो इस आसन को अर्द उस्ट्राशन कहते हैं अब हम अर्द उस्ट्राशन से उस्ट्राशन की ओर बढ़ेंगे जिसके लिए धीरे धीरे सांस बाहर छोड़ते हुए ताहिने हाथ से ताहिनी एडी और बाए हाथ से बाई एडी को पकड़े ठ्यान रखे कि पीछे जुकते समय गर्दन को जटका ना लगे सामान्य रूप से सांस लें और छोड़ें इस थिती में 10 से 30 सेकंड तक रहें उस्ट्राशन से पीट और गर्दन की मांस पेशिया मजबूत होती है ये आसन सर और सीने में रक्त संचार को बेहतर बनाता है इस आसन को करते से त्रिष्टी में सुभार होता है ये पेट और पूलों की चर्वी घटाने में मदद करता है यदि आपको हर्निया, चक्कर या गठिया की शिकायत हो तो ये आसन ना करें रिदय रोग और उच्च रक्तचाप के रोगी ये आसन ना करें अगर आपके पेट में चोट लगी हो या आप गर्ववती हो तो भी ये आसन ना करें दस से तीस सेकेंड इस आसन में रहने के बाद अब आप एक लंबी गहरी सांस लें और धीरे से अपनी गर्दन को सामान्य करते हुए अपनी कमर को सीधा करें और वापस अपनी एडियों पर बैठते हुए वजरासन की स्थिती में आ जाएं और अब वजरासन में हैं सामान्य रूप से सांस लें और छोड़ें उश्टरासन को नियमित रूप से करने पर आप कब्स जो की शरीर के कई अन्य रोगों का कारण होता है उससे हमेशा के लिए छुटकारा पाकर एक स्वस्त जीवन व्यतीत कर सकते हैं शर्शांक आसन संक्स्कृत में शर्शांक का अर्थ है खरगोश इस आसन में आपके शरीर की स्थिती एक खरगोश की तरह हो जाती है इस आसन को करने के लिए सबसे पहले आप वजरासन की मुद्रा में बैठ जाएं अपने हाथों को अपने घुटनों पर रखें अब अपने दोनों घुटनों को आराम दायक स्थिती में जितना हो सके उतना फैलाएं सुनिश्चित करें कि आपके पैर के अंगुठे एक दूसरे को परस पर छू रहे हों अब अपनी हथेलियों को घुटनों के बीच रखें अब सास छोडें और अपनी हथेलियों को आगे की ओर खीचते हुए अपने शरीर को जुकाएं सुनिश्चिक करें कि आपकी भुजाएं समानतर हों और आपकी ठोड़ी जमीन पर अपनी दृष्टी सामने की ओर बनाय रखते हुए इस मुद्रा में कुछ देर आराम से रहें सामा नेरूप से सांस लें और छोड़ें शशांक आसन कब से रहत दिलाता है और पाचन क्रिया में सुधार लाता है ये आसन पीच दर्द में भी रहत दिलाता है हाई बीपी यानि उच्च रक्तचाब के रोग्यों को ये आसन सावधानी के साथ करना चाहिए घुटनों में गठ्या की शिकायत के रोग्यों को ये आसन सावधानी से या फिर नहीं करना चाहिए यदि आपके पीठ में अत्यधिक दर्धो तो कृपया ये आसन ना करें कुछ समय तक शशांकासन में रहने के बाद सांस लेते हुए उपर आएं और अपने शरीर को सीधा करें अब सांस छोड़ते हुए उन्ह वजरासन में आ जाएं अब अपने शरीर को एक तरफ जुकाते हुए अपने दोनों पैरों को सामने की ओर सीधा करें और विश्राम आसन में आने के पस्चात विश्राम करें नियमित रूप से करने पर शशांक आसन आपको तनाव और क्रोध घटाने में मदद करता है उत्तान मंडू का आसन वज्रासन से शुरू करें हथेलियों को दोनों घुटनों के बीच में रखें दोनों हाथों को सिर के उपर ले जाएं कोहुनियों से मोडते हुए दाई हथेली को बाएं कंधे पर और बाई हथेली को दाएं कंधे पर रखें इस थिती में तीन से दस श्वासों तक बने रहें अब श्वास लें तथा हाथों को उपर उठाएं श्वास छोड़ें, हाथों को नीचे लाएं और प्रारम भिक्स्तिती में वापिस आएं वक्रासन, वक्र का अर्थ है टेढ़ा या मुड़ा हुआ, इस आसन को करने के लिए सबसे पहले अपने दोनों पैरों को सामने की तरफ फैला कर सीधे बैठें और अपने हाथों को अपने कूलों के पास रखें, ध्यान रखें कि आपके शरीर का वजन हाथों पर ना पड़े इस मुद्रा को दंडासन कहा जाता है, अब अपने दाय पैर को मोड़े और अपने बाय पैर के घुटने के साथ रखें, अब अपने बाय हाथ को अपने दाय घुटने के पार ले जाते हुए, अपनी हथेली को दाय पैर के बगल में रखें, अब धीरे धीरे सांस छोड़ अपना ताहिना हाथ पीछे की ओर मोडते हुए अपने शरीर और गर्दन को दाहिनी तरफ मोडे। सुनिश्चित करें कि आपकी पीठ सीधी हो। इस्थिती में सामनी रूप से सांस लेते और छोडते हुए 10 से 30 सेकेंड तक आराम से रहे। वक्रासन आपकी रीड की हड़ी को लचीला बनाता है। ये आशन अगनाशय यानी पैंक्रियस को उत्तेजित कर मधुमे को नियंतरित करने में मदद करता है। वक्रासन आपके यकृत यानि लिवर के लिए भी लापकारी है। वक्रासन कब से राहत दिलाता है और पाचन क्रिया में सुधार लाता है। यदि आपको गंभी रूप से पीठ दर्ध हो या रीड संबंधित तकलीफ हो या स्लिप दिस्क के शिकायत हो तो खृप्या ये आस ना करें। महिलाओं को मासिक धर्म के दोरान ये आसन नहीं करना चाहिए। कुछ समय तक इस थिती में स्थिर रहने के बाद सास छोड़ते हुए अपने शरीर, सर और पैरों को सीधा करें और पुनह दंडासन की मुद्रा में आ जाए। अब अपने दोनों हाथ पीछे नियमित रूप से वकरासन करने से आपके पेट की चर्वी घटती है और आपके शरीर के अंद्रूनी अंगों पर सकारात्मक असर होता है, जो आपको कब्जमुक्त जीवन व्यतीत करने में मदद करता है। मकरासन मकर का अर्थ है मगरमच पेट के बल इस प्रकार लिट जाएं कि टांगे एक दूसरे से दूर हों तथा पैर बाहर की ओर हों। दोनों बाहें मोड लें तथा दाहीने हाथ को बाएं हाथ पर रखें। अपने सिर को हाथों पर रख लें, आराम करें। यह मकरासन है। यह आसन सभी अधो मुखी मुद्राओं में विश्राम के लिए किया जाता है। यह पीट के निचले हिसे को आराम पहुँचाता है। भुजंगासन भुजंग का अर्थ है नाग या कोब्रा। इस आसन को करते समय आपके शरीर का उपरी हिस्सा जमीन से ठीक उसी तरह उठा रहता है। जैसे एक कोब्रा अपना फन उठाय रहता है। इस आसन को करने के लिए सबसे पहले आपको मकरासन की मुद्रा में आना होगा। जिसके लिए आप जमीन पर पेट के बल लेट जाएं और अपने पैरों को एक दूसरे से दूर रखें। अपने माथे को अपनी हथेलियों पर रखें और अपने शरीर को आराम दें। अब मकरासन से आगे बढ़ते हुए अपने दोनों पैरों को आपस में जोड़ें और अपने हाथों को सामने की ओर खीचें। अपने माथे को जमीन पर रखें। अब अपनी हथेलियों को अपनी चाती के समीप रङते हुए अपनी कोणियों को उठाएं. एक गहरी सास लेते हुए और अपनी ठोड़ी को उचा करते हुए अपने शरीर को नाभी के हिस्से तक जमीन से उठाएं. ध्यान रखें कि आपकी कोणिया आपके शरीर के सीध में रहें और आपके पैर इस तरह तने हुए हो कि आपकी कमर पर अत्याधिक तनाव महसूस ना हो। इस थिती में सामाने रूप से सांस लें और छोड़ें और 15-30 सेकंड तक रहें इस आशन को नियमित रूप से करने पर फीच दर्द में आराम मिलता है। भुजंग आशन पेट की चरवी को घटाता है और कब्स की परेशानी से मुक्ति दिलाता है। ये आशन सांस सम्बंधी तकलीफों को दूर करने में सहायक सिध होता है। हरनिया और अलसर के रोगियों और गर्भुवती महिलाओं को ये आशन नहीं करना चाहिए। यदि आपके पेट का ओपरेशन हुआ हो, तो कम से कम तीन महिने तक ये आशन नहीं करना चाहिए। 15 से 30 सिकेंड इस थिती में रहने के बाद सांस छोड़ते हुए, धीरे से अपने शरीर के उपरी हिसे को नीचे लाते हुए, अपने हाथों को सामनी की ओर खीचे और पुना मकरासन की मुद्रा में आने के बश्चात आराम दायक सांस ले। भुजंग आसन तनाव दूर करने के लिए सबसे उपयोगी आसन है। इस आसन को नियमित रूप से करने पर आपका तन और मन दोनों स्वस्थ रहेंगे। शलब आसन शलब एक संस्कृत शब्ध है जिसका हिंदी में अर्थ है पतंगा या टिड़ा। इस आसन को करने के लिए सबसे पहले आपको मकरासन की मुद्रा में आना होगा। जिसके लिए आप जमीन पर पेट के बल लेट जाएं और अपने पैरों को एक दूसरे से दूर रखें। अपने माथे को अपने हतेलियों पर रखें और अपने शरीर को आराम दें। अब मकरासन से आगे बढ़ते हुए अपने दोनों पैरों को आपस में जूँए। अब अपने दोनों हाथों को अपने शरीर के समीब इस तरह रखें कि आपकी हथेलियां आसमान की ओर हो और आपकी ठोड़ी जमीन पर हो। एक गहरी सास लेते हुए सिर्फ अपने नितम यानि कूलों की मानस्पेशियों के सहारे अपने पैरों को जमीन से ऊपर उठाएं। आप अपने पैरों को सिर्फ उतना ही उपर उठाएं, जितना आप बिना अपने घुटनों को मोड़े उठा सकें. आप पैरों को उपर उठाये रखने के लिए अपनी पाहों का सहारा ले सकते हैं, जिससे आप अपने शरीर को स्थिर रख सकें. अब इस थिति में सामाने रूप से सांस ही और छोड़े और 10 से 20 सेकंड तक आराम से रहे ये आसन सायाटिका एवं पीट के निचले हिसे में हो रहे दर्ज से रहत देता है कूल हो और गुर्दों के आसपास की मानस्पेशियों को आकार देता है इस आसन को नियमित रूप से करने पर जांगों की चर्वी घट्टी है और वजन कम होता है ये आसन हमारे पेट के लिए भी लाबकारी है और पाचन क्रिया में सहायक सिद होता है गर्भवती महिलाओं, पेप्तिक अलसा, हर निया, हाई बीपी और रिदय के रोग्यों को ये आसन नहीं करना चाहिए अगर आपकी पीट के निचले हिस्से में बहुत दत्वों तो इस आसन को सावधानी के साथ करना चाहिए दस से बीच सिकेंड तक इस थिति में रहने के बाद सांस छोड़ते हुए धीरे-धीरे टांगों को वापस जमीन पर ले आए अब मकरासन में आने के पश्चात विश्राम करें ये आसन आपके मानसिक तनाव और ठकान को भी दूर करता है सेतु बंधासन सेतु बंध का अर्थ है पुल बनाना इस आसन में आपके शरीर की स्थिती एक पुल की तरह होती है इस आसन को चतुषपदासन भी कहा जाता है सबसे पहले आप अपने पैरों के बीच आराम दायक अंतर बनाते हुए अपनी पीच के बल लेट जाएं अपनी दोनों हथेलियों को जमीन पर इस प्रकार रखें कि उनका मुख आसमान की तरफ हो इस आसन को शवासन कहा जाता है अब अपने दोनों पैरों को जोडें फिर अपने पैरों को मोड कर अपने कूलों के पास ले आएं फिर अपने दोनों टखनों यानि एंकल्स को अपनी हाथों से मजबूती से पकड़ें। अब धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए अपने कूलों को जितना हो सके उतना उपर उठाएं जिससे आपका शरीर एक सेतू यानि पुल का आकार ले ले। सुनिश्चित करें कि आपका सर और कंधे जमीन पर हों और आपके घुटने और पैर एक ही सीध में हों। इस अंतिम मुद्रा में अगर आप चाहें तो अपने हाथों से अपनी कमर को सहारा दे सकते हैं। इस थिती में सामान्य रूप से सांस लें और छोड़ें और दस से तीस सेकंड तक रहें। ये आशन पीठ के निचले हिस्से की मांसपेशियों को मजबूती प्रदान करता है। ये आपके पेट की अंदरूनी अंगों में खिंचाव लाकर पाचन क्रिया में सुधार लाता है। और आपको कब्ज से मुक्ती दिलाता है। सेतु बंधासन रिदे सम्मंधिकारियों में सुधार लाता है। यदि आपको अलसर और हर्निया जीसी बिमारिया हैं तो ये आसन ना करें। गर्भुवती महिलाओं को ये आसन सावधानी से और परियविक्षन के तहप करना चाहिए। 10 से 30 सेकेंड तक सेतु बंधासन में रहने के बाद सांस छोड़ते हुए धीरे धीरे अपने कूलों को वापस जमीन पर लाएं और अपने टकनों को छोड़ते हुए पुनस्षवासन की मुद्रा में आ जाएं और विश्राम करें। नियमित रूप से सेतु बंधासन करने से आपको अवसाद यानि डिप्रेशन और व्यग्रता यानि एंग्जाइटी से मुक्ती मिलती है। उत्तान पाद आसन इस आसन में पीट के बल लेट कर पैरों को उपर उठाया जाता है। इसी कारण इस आसन का नामकरण उत्तान पाद आसन हुआ है। जमीन पर आराम से पीट के बल लेट जाएं। पैरों की स्थिती सीधी हो और हाथों को बगल में रखें। श्वास लेते हुए घुटनों को बिना मोड़े, धीरे धीरे अपने दोनों पैरों को उपर उठायें। और तीस डिगरी का कोण बनाएं। सामाने रूप से श्वास प्रश्वास करते हुए इस अवस्था में कुछ देर बने रहें। श्वास छोड़ते हुए दीरे दीरे अपने दोनों पैरों को मीचे लाएं और जमीन पर रखें। यह आसन ना भी केंद्र अर्थात ना भी मणी चक्र में संतुलन स्थापित करता है। अर्ध हल आसन इस आसन में शरीर की स्थिती खेतों की जुताई करने वाले भारतिय हल की अर्ध आकरती जैसी हो जाती है। इसी कारण इसका नाम हल आसन पड़ा है। पीठ के बल लेट जाएं। दोनों हाथ जांगों के बगल में रखें और हतेलियां जमीन पर टिका दें। घुटनों को बिना मोडे अपने पैरों को धीरे धीरे ऊपर उठाएं। सर्व प्रतम अपने पैरों को 30 दिगरी तक उठाएं। तद पश्चात 60 डिगरी का कोण बनाएं। अब धीरे धीरे पैरों को 90 डिगरी के कोण की स्थिती में ले आएं। यह अर्ध हलासन की पून स्थिती है। इस अवस्था में शरीर की स्थिती नितम्व से कंधे तक सीधी होनी चाहिए। धीरे धीरे अपने पैरों को वापस जमीन पर लाएं। ध्यान रहे वापसी की स्थिती में सिर जमीन से उपर ना उठे। यह आसन गहरे तनाव से ग्रस्थ व्यक्तियों के लिए अत्यांत लाबधायक है। परंतु उन्हें बड़ी साबधानी पूर्वक यह आसन करना चाहिए। पीठ के निचले हिस्से के दर्थ से पीड़ित व्यक्तियों को दोनों पैरों के साथ इस आसन को नहीं करना चाहिए। पवन मुक्तासन पवन का अर्थ है वायू और मुक्त का अर्थ है छोड़ना या मुक्त करना। यह आसन आपकी आतों यानि इंटेस्टाइन से वायू या वात निकालने में उप्योगी है। सबसे पहले आप अपने दोनों पैरों और हाथों को आरामदा एक दूरी में फैलाकर जमीन पर पीट के बल लेट जाए। सुरिश्चित करें कि आपकी हठेलियों का मुक्त आसमान की तरफ हो। इस आसन को शवासन कहा जाता है। अब शवासन से आगे बढ़ते हुए अपने दोनों पैरों को जोड़ें और अपने घुटनों को मोडते हुए अपनी जांगों को अपनी छाती के पास लाएं। अपने दोनों हाथों की उंगलियों को आपस में गूंथे और घुटनों के नीचे अपनी पिंडलियों के पास पकड़े अब सांस छोड़ते हुए अपने सर और कंधों को तब तक उठाएं जब तक कि आपकी ठोड़ी घुटनों को छूना ले ऐसा करते समय आपको आपके कटी प्रदेश यानि कमर के हिस्से में खिचाओं मैसूस होगा अपनी आखें बंद रखें और अपने कटी प्रदेश यानि कमर के हिस्से पर अपना पूरा ध्यान केंद्रित करें इस्थिती में सामान्य रूप से सांस लें और छोड़ें और कुछ देर तक आराम से रहें पवन मुक्तासन आपको वाद से राहत दिलाता है और उदर की वायू को कम करता है ये आसन आपको कब से मुख करता है और पाचन क्रिया में सुधार लाता है पवन मुकतासन आपकी मेरू तंत्रिकाओं यानि Spinal Nerves को ठीक करता है यह आसन आपकी Peat की मानस्पेशियों को मस्बूती प्रदान करता है पवन मुकतासन गहरा आंतरिक डबाव डालकर आपके कुल हे और कटी प्रदेश की मानस्पेशियों अस्थि बंधन यानि लिगमेंट्स और स्नायूं यानि टेंडेंस की जटिल समस्याओं से निदान कर उनमें कसावट लाता है। यदि आपको पीछ दर्धो या पेट में चोट आई हो तो कृपया ये आसन ना करें। हरनिया और सायटिका के रोग्यों को ये आसन नहीं करना चाहिए। महिलाओं को गर्भावस्था में ये आसन नहीं करना चाहिए। कुछ समय तक इस्थिती में स्थिर रहने के बार सांस लेते हुए अपने सर और कंधों को पुनह जमीन पर रखें। अब सांस छोड़ते हुए अपनी तांगों को सीधा करें और जमीन पर रख पुनह सवाशन की मुद्रा में आकर विश्राम करें। पवन मुक्तासन आपके रख संचारन को बढ़ा कर आपकी नसों को उत्तेजित करता है और आपके आंतरिक अंगों की कारिक शम्ता में वृध्धी लाता है। शवासन पीठ के बल आराम से लेट जाएं, पैरों को फैलाएं, भुजाओं को शरीर के बगल में रखें, हथेलियां उपर की ओर हूँ और आखों को बंद रखें, पूरे शरीर के प्रती सजग रहते हुए विश्राम करें। श्वास लंबा, गहरा और लय बद्ध होने दें। श्वास मंद होते हुए महसूस करें। तास्की और निश्चिंतता की प्राप्ती होने तक इसी अवस्था में रहें। यह मस्तिश के अग्रभाग के श्वसन केंद्रों को उत्ते जित करता है। ध्यान की किसी भी मुद्रा में बैट जाएं। आखे बंतरें और पूरे शरीर को विश्राम दें। गहरी सांस भीतर लें, सीना फुलाएं। सांस को उदर की मासपेशियों के बलशाली संकुचन से बाहर निकालें। शांत रूप से सांस भीतर लेना और सक्रिय रूप से बाहर निकालना जारी रखें। फिर एक गहरी सांस लें, धीरे धीरे बाहर निकालें और विश्राम लें। इस प्रक्रिया को तीस बार करें। यह कपाल भाती का एक चक्र है। प्रतियक चक्र के अंत में गहरी सांस लेनी चाहिए। अब दो चक्र और करें। कपाल भाती सामने की वायू निकाओं को स्वच्च करता है। इससे कव संबंदी समस्याओं के निदान में सहायता मिलती है। यह ठंड, राइनाइटिस, साइनुसाइटिस, अस्थमा तथा श्वास संबंदी रोगों के उपचार में सहायक है। क्रिप्या ध्यान रखें, हृदे संबंदी परिशानियों, उच्ची रक्त चाप, चक्कर आना, माईग्रेन, स्ट्रोक, हर्निया तथा ग्यास्ट्रे कल्सर होने पर इसका अभ्यास ना करें। नाडी शोधन, नाडी शोधन को अनुलोम विलोम प्राणायाम के नाम से भी जाना जाता है। इस प्राणायाम की मुख्य विशेश्टा है कि ये दाएं और बाएं नासिका चिद्रों से क्रमवार, श्वास, प्रश्वास को रोक कर या बिना रोके किया जाता है। नाड़ि शोधन को करने के लिए सबसे पहले आप सुखसन में बैठ जाएं, जो की एक ध्यानात्मक आसन है. सुखसन के अलावा, नाड़ि शोधन दूसरे ध्यानात्मक आसन जैसे बदमासन, सवस्तिक आसन या वजरासन में भी किया जा सकता है, जो जमीन पर बैठने में असमर्थ हैं, वे कुर्सी पर बैठ कर अभ्यास कर सकते हैं। सुखासन में बैठते समय सुनिश्चित करें कि आपका मेरुदंड सीधा हो, सर उचा, दोनों हतेलियां घुटनों पर और आखे बंध हो। अपने मेरुदंड को सीधा रखने में आप दीवार का सहरा ले सकते हैं। अब कुछ गहरी सांसे लेकर शरीर को आराम की स्थिती में लाएं। नाड़ी शोधन का अभ्यास शुरू करने से पहले आईए अपनी उंगलियों की पहचान कर लेते हैं। अंगूठा, तरजनी, मध्यमा, अनामिका और कनिष्ठा अब अपने बाई हथेली को ध्यान मुद्रा में लाने के लिए अपने अंगूठे और तरजनी उंगली को आपस में छूकर एक गोले का आकार दें। और अपनी मध्यमा, अनामिका और कनिष्ठा उंगली खुली र और अंगूठा अनामिका और कनिष्ठा उंगली खुली रखें। अब अपने दाई हतेली के अंगूठे को जो की नासा ग्रम उत्रा में हैं अपनी दाई नासी का चिद्र पर रखकर नासी का चिद्र बंद कर लें। और बाई नासी का चिदर से सांस भीतर ले फिर बाई नासी का चिदर अनामिका और कनिष्ठा उंगलियों से बंद कर ले और डाई नासी का चिदर खोल कर सांस बाहर छोडे अब अपनी डाई नासी का चिदर से सांस भीतर ले और उसे अंगूठे से बंद कर बाई नासी का च चिद्र खोल कर सांस बाहर छोड़ें। ये नाड़ी शोधन या अनुलोम विलोम प्राणायाम का एक चक्र है। ऐसे पांच चक्र दोहराएंगे। प्रारम में सांस लेने और छोड़ने में बराबर ही समय लगेगा। लेकिन सांस को बहुत ही धीरे धीरे छोड़ने का अभ्यास करना चाहिए। और कोशिश करनी चाहिए कि जितना समय हम सांस भीतर लेने में लगाते हैं, उससे दुगना समय सांस छोड़ने में लगे। सांस धीमी, स्थिर और नियंतरत अनुपात में बनाए हुए रखें। नाडी शोड़न का मुख्यो देश्य शरीर में उर्जा वहन करने वाली सारी नाडियों का शुद्धिकरन करके पूरे शरीर का पोशन करना है। ये रिदय रोगियों के लिए बहुत लाब दायक है। नाडी शोड़न कफ सम्मन्धित विकारों को दूर करता है। नियमित रूप से नाडी शोड़न का अभ्यास, जीवन शक्ति और एकाग्रता बढ़ाता है। और तनाव तथा व्यग्रता के स्तर को कम करके शांति प्रदान करता है। किसी भी आराम दायक स्थिती में बैट जाएं। अपने हाथों को घुटनों पर ज्ञान मुद्रा में रख लें। आखें बंद कर लें। जिवहा को किनारों से मोड कर ट्यूब नुमा आकरती बना लें। जिवहा से श्वास लेते हुए यथा संभव वायू को फेपणों में भरें। जिवहा को मुख के अंदर ले जाएं और मुख को बंद कर लें। दोनों नासे का छिद्रों से धीरे धीरे श्वास बाहर छोड़ें और अपना ध्यान अपने श्वास पर बनाए रखें। ये शीतली प्राणायाम का एक चक्र है। एक बार पुनह दोहराएं। भ्रामरी प्राणायाम ध्यान की किसी भी आरामदायक स्थिती में बैठ जाएं, आखें बंद करें। तरजनी उंगलियों को अपनी आखों पर तथा अनामिका और कनिष्ठिका उंगलियों को होटों पर रखें। फिर कानों को अंगोठों से बंद कर लें। ये शण मुखी मुद्रा कहलाती है। दोनों नासिका छिद्रों से गहरा श्वास लें। नियंत्रित तरीके से गहरी और भवरे की गुणजन जैसी ध्वनी के साथ श्वास बाहर छोडें। एक बार पुनह दोहराएं। ध्यान ध्यान या मेडिटेशन सतत चिंतन की एक कला है। ध्यान में मुख्य रूप से तीन बातों का समावेश है। बाहरी वस्तूओं और आंतरिक अवस्था से अनभिग्य हो जाना। उस वस्तू के प्रती निरंतर जागरुपता जिस पर ध्यान केंद्रित किया गया है। और दूसरे मानसिक परिवर्तनों पर सहज रोक या उनसे प्रभावित ना होना। ध्यान आपको शान्ती और आंतरिक सत्भाव खोजने में मदद करता है। सबसे पहले आप पदमासन में बैठ जाएं जो की एक ध्यानात्मक आसन है। पदमासन के अलावा ध्यान दूसरे ध्यानात्मक आसन जिससे सुखासन या वजरासन में भी किया जा सकता है। जो जमीन पर बैठने में असमर्थ हैं, वे कुर्सी पर बैठकर अभ्यास कर सकते हैं। पदमासन में बैठते समय सुनिश्चित करें कि आपका मेरुदंड आरामदायक स्थिते में सीधा हो। भुजाएं और कंधे धीले हो। सर हलका सा उंचा और आखें बंध हो। अपने मेरुदंड को सीधा रखने में आप दिवार का सहारा ले सकते हैं। अब अपने हाथों को ध्यान मुद्रा में लाने के लिए सुनिश्चित करें कि आपकी उंगलियां आपस में जुड़ी हुई हो। अब अपनी बाई हाथेली को अपने पेट के पास लाते हुए अपनी बाई टांग पर रखें और अपनी दाई हाथेली को अपनी बाई हाथेली के उपर रखें। ये ध्यान मुद्रा है। सुनिश्चित करें कि आपका पूरा शरीर तनाव मुक और आरामदायक स्थिते में हो, सर से पैर तक अपने शरीर के प्रती जागरुकता बनाएं। ये आपका ध्यान बाहरी वस्तुओं और विकृती से दूर करेगा और अंदर की ओर आकर्शित करेगा। अब आप सांस लेने और छोड़ने की प्रक्रिया की ओर जागरुकता बनाएं। अपनी सांसे कहरी और धीमी रखें। इस प्रक्रिया को तब तक जारी रखें जब तक कि आपकी सांसें कम ना हो जाएं। बिना किसी वस्तू पे अपना विशेश ध्यान के इंद्रित किये, सिर्फ अपने भौहों यानि आईब्रोस पर हलका सा ध्यान दें और अपनी आती-जाती सांसों को महसूस करें। अब अपना मन अपने विचारों की तरफ ले जाएं और पवित्र और निर्मल विचारों के साथ रहने का प्रयास करें। जैसे ही आप ध्यान में लीन हो जाएंगे, आपका मन शांत हो जाएगा और आपकी मानसिक गतिविधी कम हो जाएगी और आपके विचार हत्म हो जाएंगे। आप पूरी तरह से चिंता और तनाव से मुक्त होकर आराम महसूस करेंगे। ध्यान योग अभ्यास का सबसे महत्वपूर्ण और अभिन्न अंग है। इसलिए इस्थिती में सामानी रुप से सांस लेते और छोटे हुए जितने समय तक संभव हो उतने समय तक बैठे रहे। ध्यान आपके शरीर और मस्तिष्क को नवजीवन प्रदान करता है। आपकी एकाग्रता बढ़ाने और व्यवहार में सुधार लाने में मदद करता है। ध्यान आपको नकारात्मक विचारों से दूर रखता है ये क्रोध, भै, अवसाद और चिंता को दूर कर सकारात्मक विचार और भावनाय विकसित करने में मदद करता है ध्यान आपकी स्मृति, आपके मनोबल और विचारों की स्पष्टता बढ़ाता है ये आपको अधिक सकारात्मक और उत्पादक बनने में मदद करता है ध्यान आपके जीवन की गुणवत्ता में सुधार लाता है नियमित रूप से अभ्यास करने पर ध्यान आपका मस्तिश्क शांत और निश्चल रखता है और आपको आत्म अनुभूती की ओर ले जाता है जो योग अभ्यास का लक्ष है